हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Gujarati dal vada की रेसिपी। dal vada बनाने में एकदम इजी है, बस हम इसका बैटर कुछ टिप्स के साथ बनाएंगे। इससे वो फ्लफ़ी, बाहर से क्रिस्पी और खाने में सॉफ्ट बनेंगे। ये dal vada की खासियत यही है कि हम इसे बिना सोडा बनाएंगे। बारिश के सीज़न में गरम-गरम dal vada खाने की मज़ा ही अलग है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले dal vada बनाने के लिए मैंने यहाँ छिलके वाली हरी मूंग दाल ली हुई है। घर में रही हुई कोई भी कटोरी को माप के लिए सेट कर ले और वही कटोरी या कप के माप से हमें दो कप दाल लेनी है। ओरिजिनल dal vada की रेसिपी में छिलके वाली हरी मूंग दाल के साथ ही बनाने में आता है, पर ये घर में नहीं है तो इसकी जगह पर पीली धुली हुई दाल भी ले सकते हैं। और अब दाल में पानी ऐड करके उसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। वॉश की हुई दाल का सारा पानी निकाल लेंगे और दाल को भिगोने के लिए पानी ऐड कर लेंगे। दाल को कवर करके सात से आठ घंटे भिगोने के लिए रख देंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो गर्म पानी में चार से पाँच घंटे भी दाल को भिगोकर dal vada बनाया जा सकता है। सात घंटे हो गए हैं तो भिगोई हुई दाल को देखोगे तो दाल एकदम अच्छी तरह से भीग कर फूल गई है और इसके छिलके भी ऊपर तैरने लगे हैं। आप दाल को अच्छे से रगड़ कर भी इसके छिलके निकाल सकते हो। तो आप देख सकते हो मैंने दाल के छिलके और पानी को अच्छी तरह से निकाल लिया है। हमें यहाँ पे ये बात का ख्याल रखना है कि दाल में पानी का पोर्शन बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अब इसमें से एक चौथाई कप जितनी दाल को हम अलग से निकाल कर रख देंगे, उसका यूज़ हम आगे करेंगे। दाल को पीसने के लिए मिक्सर जार में ऐड कर लेंगे। साथ में आठ से दस लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे। आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। तीन से चार स्पाइसी हरी मिर्च को ऐड करेंगे। स्पाइस लेवल आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर ले और एक इंच अदरक के टुकड़ों को कट करके ऐड करेंगे। अब ये दाल को हमें थोड़ी थिक यानी कि कोर्स बैटर बनाना है। इसके लिए कोई भी टाइप के पानी का यूज़ नहीं करना है। तो दाल का इस तरह का थिक और थोड़ा कोर्स बैटर रेडी हो गया है। दाल के कोई भी दाना इसके अंदर नहीं दिखाई दे रहा है और पिसा हुआ बैटर है उसको हम मिक्सिंग बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब आता है सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट। dal vada बनाने के टाइम पर इसके बैटर में सोडा या इनो का यूज़ नहीं करने में आता है, इसीलिए दाल वड़े को सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनाने के लिए बैटर को हाथों से इस तरह से एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए फेंटेंगे। दाल को फेंटने से इसमें हवा के पार्टिकल्स बैटर में आ जाते हैं, जिससे dal vada एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी रेडी हो जाते हैं। लगभग चार मिनट हो गई है। दाल अच्छी तरह से फेंट कर इसका कलर पहले से थोड़ा चेंज हो गया है, बैटर भी लाइट और थोड़ा फ्लफ़ी हो गया है। और तैयार हो चुके बैटर की कंसिस्टेंसी देखेंगे तो हाथ में से ड्रॉप कर सके इतनी है। मसालों में स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। dal vada डाइजेस्ट करने में इजी रहे इसके लिए एक चौथाई चम्मच हींग ऐड करेंगे और मैंने यहाँ पे एक बड़ी चम्मच काली मिर्च को कोर्स क्रश कर लिया है।
दाल वड़े में काली मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है और साथ ही में हमने जो बचा के रखी थी दाल वो भी ऐड कर लेंगे और दो टेबलस्पून बारीक कट किया हुआ धनिया को ऐड करके सारे मसाले को मिक्स कर लेंगे। इस बैटर में आप बारीक कट की हुई प्याज या तो आपकी पसंद का कोई भी वेजिटेबल्स बारीक कट करके ऐड कर सकते हैं। मसाला बैटर के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है।
अब dal vada को बनाने के लिए हाथों की उंगलियों को थोड़ा पानी वाला कर लेंगे और बैटर को इस तरह से उंगली और अंगूठे के बीच में ले लेंगे।
dal vada फ्राई करने के लिए मैंने मीडियम गैस की फ्लेम पर तेल गरम करने के लिए रखा है। तो गरम किया हुआ तेल का टेम्परेचर थोड़ा बैटर ऐड करके चेक करें तो बैटर थोड़ी देर में तुरंत ही ऊपर आ रहा है, मीन्स हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म हुआ है। अब बैटर को गरम तेल में ड्रॉप करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक एक करके सारे दाल वड़े को ड्रॉप कर लिए हैं। अब चम्मच की हेल्प से दोनों साइड घुमाते हुए गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो जाए तब तक फ्राई कर लेंगे। शुरुआत में जब हम दाल वड़े को तेल में ड्रॉप करें तब गैस की फ्लेम को हाई रखनी है और तुरंत ही गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेनी है ताकि हमारे dal vada अंदर तक एकदम अच्छी तरह से फ्राई हो जाए और बिल्कुल कच्चे ना रहे। तीन से चार मिनट हो गई है, dal vada एकदम अच्छी तरह से फ्राई होकर बाहर से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो गए हैं। अब उसे एक बड़ी जाली वाले चम्मच में निकाल लेंगे ताकि सारा तेल निकल जाए। हमारे वड़े एकदम क्रिस्पी बन गए हैं। दूसरा बैच भी इसी तरह से हमने रेडी कर लिया है। तो अब ये दाल वड़े को प्लेट में निकाल लेते हैं। प्याज और फ्राइड हरी मिर्च के साथ उसे सर्व किया जाता है। एकदम सॉफ्ट, फ्लफ़ी और क्रिस्पी दाल वड़े को आप भी मानसून के इस सीज़न में मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाएं, आपको बहुत ही पसंद आएगा। कैसा बना है dal vada मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बनाने के बाद आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and thanks for watching.